नमस्ते ज्यान गंगा भारत इस यूटूग चाइनल पर आप सभी का हर्तिक स्वागत हैं आज हम हिंदी उपयुजित लेखन में विग्यापन लेखन इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं इसके लिए वीडियो पूरा देगें चले हम देखते हैं विग्यापन तयार करेंगे इसके हम समिस्तर जानकारी प्राप्त करते हैं सबसे पहले आपको क्या करना इसा बॉक्स बना लेना है और उस बॉक्स में आपको जो आपको विग्यापन तयार करने को बोला है जैसे हमारा प्रशना है साइकल कमपनी का विग्यापन तो उसी संबंदित हमें क्या करना इसी cycle की आप चित्रा निकाल सकते हैं कि हमारी जो विग्यापन है जो आर्टाइजमेंट है वो आकरशक दिख सके उसके बाद हमें विग्यापन लिखते समय हमें आकरशक और अलंकारिक शब्द काव्य मैं शब्द इनका प्रयोक कर सकते हैं जैसे मैंने निकने का प्रयास किया है आई आई साइकल आई चले रानी कमपनी की साइकल आई क्या बताए हम इसकी शान स्वयम ही ये इसकी पहचान देखो इस प्रकार आप निक सकते हैं उसके बाद जब विज्यापन हम त्यार करते हैं तो जो विज्यापन है उसकी विशेशता हमें लिखना बहुत जरूर है जैसे लिकाए देखो वजन में हलकी, पीपायती दाम, मजबुत वर टिकाओं उसके बाद संपर्क निकना है, आज ये संपर्क करें चलरानी कंपणी, डिस्टिब्यूटर्स, पंखरा, शॉपिंग मॉल, गिरगाओ, मॉंबई, चार, शुन्य, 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 चार, दूर्भाश, मत्दब, मोबैल नमबर आपको निकना है नो, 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 चार, पाच, चार, पाच, देखो इस प्रकार जब हम विज्यापन लिखते हैं, जब अनंकारिक भाशा उसकी जो हमारा विज्यापन है, उसकी क्या विशेशता है, वो लिखना जरूरी है और संपर्क और बाद में जो मोबैल नमबर या धूरबाश क्रमांक लिखना जरूरी है देखो इस प्रकार आज हमने साइकल कमपनी की का विज्यापन किस प्रकार हमें लिखना चाहिए, इसकी हमने बहुत ही आसान और सुन्दर भाशा में चानकारी प्राप्त की आपको यह वीडियो कैसे लगा, कमिल मॉक्स में ज़रूर बताना, वीडियो को जादा से जादा शेर करना, लाइक करना और आप हमारी ज्यान गंगा भारत यस यूटूब चानल पर नहीं हो, तो चानल को ज़रूर सब्सक्राइब किजी और बेल आइकोन को प्रेस किजी ताकि आपको इसी प्रकार के नएने वीडियो की जानकारी प्राप्त हो सके, धन्यवाद